जय श्री कृष्ण। जानते हैं 2022 कन्या राशि के लिए कैसा रहेगा। इस वीडियो में हम आपको हर ग्रह का विश्लेषण डेट टू डेट करके बताएंगे कि वह ग्रह कब कहां जा रहा है और वहां पर कितने टाइम के लिए बना हुआ है और वहां जाने के बाद में वह आपको किस क्षेत्र में अच्छे परिणाम देगा या बुरे परिणाम देगा। जैसे यहां पर बुध का चार्ट है तो हम बुध के बारे में बताएंगे कि बुध आपके किस भाव में जा रहे हैं, कैसा फलित कर रहे हैं। उसी तरह से सूर्य कब कब आपके किस भाव में जा रहे हैं और कैसा फलित कर रहे हैं। उसके बाद में मंगल आपके कब कब किस किस भाव में जा रहे हैं और कैसा फलित करेंगे। और उसके बाद में शुक्र कब कब कहां कहां जा रहे हैं और आपको कैसा कैसा फल देंगे। ये चार जो ग्रह हैं इनका राशि परिवर्तन बहुत फास्ट होता है, जल्दी जल्दी होगा। और जो दूसरे ग्रह हैं जैसे कि गुरु, शनि, राहु और केतु, इनका राशि का जो परिवर्तन है इस साल केवल एक बार होगा, लेकिन शनिदेव का दो बार राशि परिवर्तन होगा। वो एक बार मकर से कुंभ राशि में जाएंगे और वापस कुंभ से मकर राशि में 29 अप्रैल को तो वो मकर से कुंभ में चले जाएंगे और 12 जुलाई को जो है वह कुंभ से वापस मकर राशि में आ जाएंगे। तो इस तरह से हमने यहां पर हर ग्रह का विश्लेषण करेंगे, डेट टू डेट करेंगे। तो आपको यह पूरा वीडियो देखना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिससे आप समझ सकें। जैसे मैं किसी के बारे में बताऊं कि नौकरी के क्षेत्र में यह ग्रह बुरा फल देगा, तो इसका मतलब यह नहीं है कि साल भर बुरे फल आएंगे। जब तक वह ग्रह वहां बना हुआ है तब तक वो वहां पर बुरा फल देगा और उसके बाद में जब दूसरा ग्रह उसी भाव में आके हो सकता है आपको अच्छा फल दे। तो इस वजह से आपको पूरा का पूरा वीडियो देखना जरूरी है। और इस वीडियो के अंत में हम आपको यह भी बताएंगे कि आपके लिए कौन सा दिन सबसे ज्यादा अच्छा हो सकता है और कौन सा दिन जो है वो सबसे ज्यादा भारी हो सकते हैं, जहां आपको ज्यादा सावधानी रखने की जरूरत है, किन दिनों में आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेनी चाहिए और आपका लकी कलर कौन सा है, लकी नंबर कौन सा है और इस साल आपको कौन से विशेष उपाय करने चाहिए जिससे आपकी रफ्तार जो है सफलता की वो दुगनी हो सके। तो हमारे साथ बने रहिए और इस राशिफल का पूरा का पूरा फायदा उठाइए। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो यह साल जो है इसमें जो अप्रैल का महीना है वह सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब यह क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि चार बड़े ग्रहों का परिवर्तन इस साल अप्रैल महीने में होने वाला है। राहुदेव और केतुदेव दोनों ही 12 अप्रैल को राशि परिवर्तन करेंगे। 13 अप्रैल को गुरुदेव का राशि परिवर्तन होगा, 29 अप्रैल को शनिदेव का राशि परिवर्तन होगा। तो इतने बड़े ग्रहों का राशि परिवर्तन जो है वह अप्रैल महीने में होने वाला है।
तो यहां पर आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है? आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि गुरुदेव का जो 13 अप्रैल को राशि परिवर्तन होने वाला है, वह आपकी जिंदगी में, आपके व्यापार में नई रफ्तार लेके आएगा। व्यापार में जो कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, जिसकी वजह से कुछ समस्याएं बनी हुई थी, वह सब गुरुदेव के यहाँ पर आते ही काफी उसमें अच्छे फल आने लगेंगे। कुछ समस्याओं का हमेशा के लिए सर्वनाश हो सकता है। तो ये अप्रैल के महीने में जो गुरुदेव का राशि परिवर्तन है वह सबसे अच्छा है। और उसके बाद में जब शनिदेव का राशि परिवर्तन हो जाएगा तो उसके बाद में और भी ज्यादा अच्छे परिणाम मिलेंगे। मतलब 29 अप्रैल के बाद में जब शनिदेव आपके सिक्स्थ हाउस में चले जाएंगे तो आपको और भी ज्यादा सफलता के चांसेस मिलेंगे। आपकी जो कुछ काम नहीं हो रहे थे, जो लोन के मैटर जो उलझे हुए थे, या कोर्ट कचहरी में कोई मामला अगर उलझा हुआ था, या शत्रु ज्यादा परेशान कर रहे थे, या कोई लंबी बीमारी जो आपको बहुत समय से उसका सही इलाज नहीं मिल रहा था, तो अप्रैल के बाद में जब शनिदेव यहां पर आएंगे तो इन सब समस्याओं का निराकरण हो जाएगा। और यह 29 जुलाई तक, 12 जुलाई तक यहां पर बने हुए रहेंगे। तो 12 जुलाई तक का यह जो टाइम है वह आपके लिए, अप्रैल एंड से लेकर 12 जुलाई तक का जो टाइम है वह आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अब हम जानते हैं कि इस साल लाभ के अवसर आपके लिए कैसे कैसे रहेंगे। तो जब हम देखते हैं कि आपके जो इलेवेंथ हाउस पे हम देखें और सेकंड हाउस देखें और सेवंथ हाउस देखें, इनके बेसिस पे हम आपको बताएंगे, और ट्वेल्थ हाउस के बेसिस पे हम आपको यह बताएंगे कि खर्चे किस तरह से रहेंगे। तो अप्रैल तक आपके इलेवेंथ हाउस पर शनि और केतु की दृष्टि बनी हुई रहेगी। तो इसका मतलब यह है कि लाभ के अवसर आपको कुछ कम मिलेंगे अप्रैल तक, क्योंकि शनि और केतु की दृष्टि एक तरह से अच्छी नहीं मानी जाती है, शापित योग भी मनाया जाता है इसको, तो इस वजह से लाभ के अवसर कुछ कम ही मिलेंगे। लेकिन अप्रैल में जैसे ही गुरु का परिवर्तन होगा 13 अप्रैल को, तो गुरुदेव की दृष्टि यहां पर आ जाएगी, तो लाभ के नए अवसर आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और उसके बाद में जब शनिदेव का राशि परिवर्तन होगा बारह उनतीस अप्रैल को, तो उसके बाद में यहां गुरुदेव यहां बने हुए, गुरुदेव की दृष्टि यहां आती रहेगी और शनिदेव की दृष्टि भी यहां पर रहेगी, तो गुरु और शनि दोनों की दृष्टि रहेगी, तो लाभ के क्षेत्र में कुछ नए परिवर्तन हो सकते हैं, कुछ नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, जीवन को बदलने वाली। कई बार ऐसे भी योग बनते हैं जो जीवन को बदल दें, ऐसे लाभ के नए अवसर मिल सकते हैं। अगर आप कोई पढ़ाई के क्षेत्र में है, अगर आपकी कोई डिग्री पूरी होने वाली है तो वह डिग्री पूरी हो सकती है, आपको कोई उपाधि मिल सकती है, पदवी मिल सकती है, आपकी प्रतिष्ठा में चार चांद लग सकते हैं। तो यह बहुत ही अच्छी बात रहेगी। यहां पर गुरु और शनि की दृष्टि आना आपके लिए आपके जीवन के हर क्षेत्र में आपको कुछ न कुछ सफलता दिलाएगी, तो यह बहुत ही अच्छी बात है। अब हम बात करते हैं कि लाभ के बाद में आप कितना लाभ के अवसर तो इतने हैं, लेकिन धन संचय कितना कर पाएंगे। तो हम जब आपके सेकंड हाउस को देखते हैं और आपके खर्चे किस तरह से रहेंगे, तो हम आपको ट्वेल्थ हाउस को देखते हैं। तो हम जब आपके सेकंड हाउस को देखते हैं तो अप्रैल तक वहां पर गुरु और शनि की दृष्टि बनी हुई है, तो लाभ के कुछ न कुछ जो पैसा आप अभी आप कमा पा रहे हैं उनमें से कुछ कुछ स्टोर कर पाएंगे और कुछ ऐसा इन्वेस्ट कर पाएंगे जो बड़ा इन्वेस्टमेंट हो सकता है, जो मतलब कि कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट आप अप्रैल तक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर केतु देव आ जाएंगे। तो केतु देव का यहाँ पर आना और आपके जो ट्वेल्थ हाउस पर जो है वह अप्रैल के बाद में राहु और शनि की दृष्टि बनी रहेगी और पूरे साल भर यहाँ ट्वेल्थ हाउस पर राहु की दृष्टि रहेगी अप्रैल के बाद में। तो इसका मतलब यह है कि आकस्मिक खर्चों का योग भी इस साल बहुत बड़ा बना हुआ रहेगा। कुछ खर्चे कुछ खर्चे ऐसे हो सकते हैं, कुछ एक्सपेंसेस ऐसे हो सकते हैं जो अभी आपकी प्लान की लिस्ट में नहीं है, आपने प्लान नहीं कर रखे, लेकिन इस साल अप्रैल के बाद में ऐसे खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं। दूसरी बात हम करें परिवार की, तो परिवार के सदस्यों के बीच में कुछ कंपटीशन जैसा माहौल हो सकता है। परिवार के सदस्यों के बीच में थोड़ा सा मनमुटाव ज़्यादा हो सकता है। अप्रैल तक तो सही है, अगर कोई आपका इश्यू है, कोई फैमिली मैटर्स है जिसको आप सुलझाना चाहते हैं तो आप अप्रैल तक उसको सुलझा दें। उसके बाद में इन मैटर्स को सुलझाने में ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपके सेकंड हाउस में केतुदेव आ जाएंगे और साल के जब शनिदेव अपना राशि परिवर्तन कर देंगे बारह जुलाई को, तो उसके बाद में यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि भी आएगी, तो केतुदेव तो बने रहेंगे और शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी। तो इस वजह से परिवार के सदस्यों के बीच में अगर कोई इश्यू है तो इसको मेरा यह अनुरोध रहेगा आपको कि अप्रैल से पहले उसको निपटाने की कोशिश जरूर करें। अब हम बात करते हैं नौकरी के क्षेत्र में और व्यापार के क्षेत्र में कैसे रिजल्ट मिलेंगे। तो व्यापार के क्षेत्र में सेवंथ हाउस पर अभी शनि और केतु की दृष्टि बनी हुई है, तो व्यापार में उतना फायदा अभी होने के चांसेस अप्रैल तक थोड़े से कम रहेंगे। उतना जितना आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके मुकाबले में जो आपको मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पाएगा या उससे थोड़ा कम मिलेगा। अप्रैल के बाद में यहाँ पर गुरुदेव आ जाएंगे जो व्यापार में आपके चार चांद जरूर लगा देंगे और फिर साल के अंत तक जब शनिदेव का परिवर्तन हो जाएगा बारह जुलाई को, तो गुरुदेव यहाँ बने हुए रहेंगे और शनिदेव की यहाँ पे दृष्टि रहेगी। तो व्यापार में नए परिवर्तन, नए व्यापार की शुरुआत या व्यापार में नया पार्टनरशिप, कुछ न कुछ ऐसे परिवर्तन आ सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद रह सकते हैं। लेकिन कुछ भी करने से पहले थोड़ा सा सोच समझ कर करें, क्योंकि शनिदेव जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना आपको फल दे पाए, इसमें थोड़ी सी हिचक है। लेकिन जब शनिदेव अप्रैल से जुलाई के बीच में आपके सिक्स्थ हाउस में बनेंगे तब यह आपको अच्छे परिणाम जरूर देंगे। तो आपको बड़े डील्स अगर कुछ करनी है तो अप्रैल से अप्रैल एंड से जुलाई का जो टाइम है वह आपके लिए बहुत अच्छा रह सकता है। सोच समझकर उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नौकरी के लिए। तो नौकरी के घर के जो स्वामी हैं वो शनिदेव हैं और शनिदेव जो है आपके उनतीस अप्रैल को यहाँ पर आ जाएंगे। तो इसकी वजह से अप्रैल के एंड से लेकर जुलाई तक आपको नौकरी के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप किसी नौकरी के लिए अटेम्प्ट करते हैं, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपकी नौकरी मिलने वाली है, तो उस समय अगर रिजल्ट आता है तो आपको अच्छे फल या अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर उनका रिजल्ट आता है तो इस समय उनको भाग्य का साथ मिल सकता है, वो एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। लेकिन जुलाई के बाद में, जुलाई के बाद में यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर केतुदेव की दृष्टि रहेगी, तो जुलाई के बाद में कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट ज़्यादा रहेगा। नौकरी के अंदर किसी तरह की कोई भी रिस्क जुलाई के बाद में आपको नहीं लेनी चाहिए। आपको अपने सहकर्मियों से अनावश्यक रूप से प्रताड़ित किया जा सकता है, तो इस वजह से आपको केतु के उपाय इस साल विशेष रूप से करने हैं। वह इस वजह से करने हैं क्योंकि वो आपके परिवार के हाउस में जा रहे हैं और उनकी पंचम दृष्टि जो है आपके नौकरी के घर में आ रही है, लोन के घर में आ रही है और शत्रु के ऊपर आ रही है, और अगर आपने कोई लोन ले रखा है तो उस पर आ रही है, अगर कोर्ट कचहरी पे कोई मुकदमा चल रहा है तो उस पर आ रही है। तो इस साल आपको केतु के उपाय जरूर करने हैं, जो मैं इस वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा, तो उसके उपाय आपको जरूर करने हैं। तो हम बात कर रहे थे नौकरी की, तो नौकरी में जुलाई तक अच्छे योग हैं, अप्रैल से लेकर जुलाई तक अच्छे योग हैं, लेकिन जुलाई के बाद में किसी तरह की रिस्क आपको नहीं लेनी है, इस बात का आप ख्याल रखें। अब हम बात करते हैं मकान वाहन की। तो मकान और वाहन का जो फोर्थ हाउस है वहां पर अप्रैल के बाद में राहु की दृष्टि बनी हुई रहेगी, तो इसका मतलब है मकान पर वाहन पर अनावश्यक खर्चे इस वर्ष होने की संभावनाएं बनी हुई रहेगी। आप इनके ऊपर खर्चा कर सकते हैं, नया वाहन भी आप ले सकते हैं, नया मकान भी आप ले सकते हैं, दोनों ही चीज़ ले सकते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा आपको एक्सपेंसेस होंगे, ज़रूरत से ज़्यादा खर्चे इस पे करने की ज़रूरत रहेगी। दूसरे बाद में अब आप बात करते हैं शादी की, मैरिटल लाइफ की। तो अगर हम देखें तो शनि और केतु की दृष्टि जो है आपके सेवंथ हाउस पे बनी हुई है, और यह कब तक बनी हुई है? अप्रैल तक बनी हुई है। तो इसकी वजह से कुछ परेशानियां आ सकती है मैरिड लाइफ के अंदर। मैरिड लाइफ में जितनी स्मूथ आप चाह रहे हैं उतना स्मूथ नहीं हो सकता है, कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। लेकिन जैसे ही अप्रैल में गुरुदेव यहाँ पर आ जाएंगे, एक नई ऊर्जा होगी। जो संबंधों में कुछ कई बार कुछ कमी रह जाती है, जो हम कह नहीं पाते, वह सब कुछ खत्म हो जाएगा और आपकी मैरिटल लाइफ वापस रफ्तार पकड़ेगी, उसमें नए उमंग और नई जोश का संचार होगा। अप्रैल के बाद में यहाँ पर बहुत अच्छा परिवर्तन है, यहाँ पर गुरुदेव बने हुए हैं और शनिदेव की दृष्टि है। तो ऐसे लोग जो अभी शादी के संबंध में नहीं बने हुए हैं और वह चाहते हैं कि उनकी शादी हो जाए, तो ऐसे समय उनकी शादी हो सकती है। अप्रैल के बाद में शादी संबंध के योग बहुत ही अच्छे बन रहे हैं। आप अपना एफर्ट लगाएं, आपको सफलता जरूर मिलेगी। अब हम बात करते हैं रोमांस की। तो जो लोग रोमांस में हैं तो अभी अप्रैल तक शनि और राहु की दृष्टि जो है फिफ्थ हाउस पे बनी हुई है, तो प्यार मोहब्बत में कुछ कमी का एहसास हो सकता है। जितना रफ्तार आप चाहते हैं रिलेशन में वो उसमें कुछ कमी रहेगी। और अप्रैल से जुलाई के बीच में मिक्स टाइम है, कुछ नया होने की संभावना कुछ कम है, और उसके बाद में यहाँ पर शनिदेव आ जाएंगे। तो यह पूरा साल जो है एक तरह से मिक्स रिजल्ट देगा, कभी अच्छा तो कभी बुरा।
पूरा साल एक जैसा रहने की संभावना कम रहेगी। अब हम बात करते हैं एजुकेशन करने वाले बच्चों के लिए। तो एजुकेशन करने वाले बच्चों के लिए अगर हम देखें तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले लोगों के लिए पहले ही मैं बता चुका हूं कि अप्रैल से जुलाई का टाइम बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन जो जो स्टूडेंट क्लास में पढ़ रहे हैं, जो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं, कोई आ, मतलब first year, second year, third year कर रहे हैं या इलेवन ट्वेल्थ कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं कहूँगा कि इस साल उनका मन भटकने के योग ज़्यादा रहेंगे, उनका पढ़ाई में मन थोड़ा सा कम लगेगा। तो इस तरह इस साल आपको गायत्री मंत्र का जाप स्टूडेंट को जरूर करना है। यह आप बांध के रखें, यह आप समझ लें क्यों जरूरी है, क्योंकि इस साल आपके मन भटकने के योग जाना बने रहेंगे, क्योंकि पहले बार शनि और राहु की दृष्टि रहेगी और उसके बाद में यहाँ पर शनिदेव वापस आ जाएंगे जुलाई के अंदर, तो कुछ डिप्रेशन जैसा टाइम आ सकता है। तो अगर आप गायत्री मंत्र का जाप पूरे साल करते हैं तो इस आपको एजुकेशन के अंदर अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। अभी तक हमने आपको बड़े ग्रहों के हिसाब से कैसे कैसा फलित आपके जीवन में रह सकता है 2022 में वह बताया है। अब मैंने आपको जैसे शुरुआत में बताया था कि बुध, शुक्र, मंगल यह कैसा करेंगे इसके बारे में और किस किस हाउस में जाएंगे, तो यह ग्रह जो है एक पर्टिकुलर हाउस में एक महीने या एक महीने से कुछ ज़्यादा या कम टाइम तक बने हुए रहेंगे। तो वो उस हाउस में जाने के बाद में एक महीने तक वहाँ कैसा रिजल्ट देंगे, अच्छा देंगे या बुरा देंगे, बहुत अच्छा देंगे, उनके बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बुध की। बुध हमने सबसे पहले इस वजह से लिया है क्योंकि बुध जो है आपका राशि स्वामी है, तो इस वजह से बुध को प्रसन्न रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो जब हम बुध का विवेचन करते हैं तो यहाँ पर एक चार्ट आ रहा होगा, इसके अंदर हमने ये बताया है कि बुध बुध ग्रह जो है कब आपके किस भाव में जा रहे हैं और वहां पर कितने टाइम के लिए बने हुए रहेंगे। तो सबसे पहले साल की शुरुआत में यह आपके पंचम हाउस में बने हुए रहेंगे। 29 दिसंबर मतलब इस साल के एंड से लेकर 5 मार्च तक बुधदेव आपके यहाँ पर बने हुए रहेंगे। तो यह टाइम जो है एजुकेशन करने वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा हार्ड टाइम हो सकता है। दूसरा, अगर प्यार मोहब्बत और रोमांस वाले जो कोई अगर ऐसा आपकी लाइफ में चल रहा है तो उसमें थोड़ा सा सोच समझकर आगे बढ़ने की जरूरत है। तो यह टाइम थोड़ा सा जो है क्रिटिकल टाइम है। तो अब अच्छा टाइम कब है? तो अच्छा टाइम आएगा 6 मार्च से लेकर 23 मार्च तक। तो इस समय जो है बुध ग्रह आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छा रिजल्ट देंगे। अगर आप नौकरी के प्रयास कर रहे हैं, नौकरी के क्षेत्र में 6 मार्च से 23 मार्च वाला टाइम अप्रैल वाला टाइम 6 मार्च से 23 मार्च वाला टाइम अच्छा है। वैसे मैंने पहले वो बताया है दूसरे ग्रहों के हिसाब से, लेकिन अब हम बता रहे हैं बुध ग्रह के हिसाब से। तो बुध ग्रह यहाँ जो है 6 मार्च से 23 मार्च के बीच में अच्छा फल देंगे। फिर 8 अप्रैल से 24 अप्रैल के बीच में भी आपको बुध ग्रह अच्छा फल देंगे। उसके बाद में 2 जुलाई से 16 जुलाई के बीच में यह बहुत ही अच्छा टाइम है। आपका जो मान सम्मान जो है, प्रतिष्ठा जो है समाज के अंदर बढ़ेगी, आपका नाम फेमस होने के योग भी इस समय आपको मिल सकते हैं। 2 जुलाई से लेकर 16 जुलाई का टाइम बहुत ही अच्छा है। उसके बाद में 17 जुलाई से 31 जुलाई तक का टाइम भी बहुत ही अच्छा है, लाभ के नए अवसर मिलेंगे। उसके बाद में 21 अगस्त से लेकर 25 अक्टूबर तक का टाइम बहुत अच्छा है। अगर कोई आपके शरीर में कोई समस्या आ रही है, किसी रोग से आप ग्रसित हैं, तो इस समय आपको उस रोग से मुक्ति मिल सकती है। उसके बाद में 26 अक्टूबर से लेकर 12 नवंबर का टाइम बहुत अच्छा है और फिर जो है इस समय जो है परिवार के अंदर कुछ शुभ मंगल काम हो सकते हैं और दूसरी बात कुछ धन संचय ज़्यादा हो सकता है। उसके बाद में 3 दिसंबर से लेकर 27 दिसंबर का टाइम भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो यह जो जब जब बुध ग्रह अच्छा रिजल्ट देंगे तब तक आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहने की संभावना रहेगी और आप खुद के अंदर एक नया आत्मविश्वास भी रख पाएंगे या आपको ऐसा लगेगा कि मेरे अंदर एक नई ऊर्जा है। तो जब जब बुध ग्रह अच्छे हैं तब तक आपको अच्छे अच्छे परिणाम किस क्षेत्र में मिलेंगे यह मैंने बता दिया है। अब कुछ टाइम ऐसा है जब बुध ग्रह आपको बुरे परिणाम दे सकते हैं। सबसे जो क्रिटिकल टाइम है वह है 24 मार्च से लेकर 7 अप्रैल तक। इस समय बुध ग्रह जो है सेवंथ हाउस में जाके नीच के हो जाएंगे, तो इस समय आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें और दूसरा अपने व्यापार में कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेने से बचें। उसके बाद में 1 अगस्त से 30 अगस्त के बीच में ये आपसे फालतू के खर्चे करवा सकते हैं, आपकी ट्रेवलिंग पे कुछ खर्चा करवा सकते हैं या कुछ हॉस्पिटलाइजेशन पे कुछ खर्चे करवा सकते हैं, तो इस समय विशेष बच के रखें। उसके बाद में 13 नवंबर से लेकर 2 दिसंबर भी कुछ आप शांति रखें, कोई नया कार्य उस समय स्टार्ट नहीं करें। अब हम बात करेंगे शुक्र ग्रह की। तो यहाँ पर एक चार्ट प्रदर्शित हो रहा होगा, इसमें बताया है जहां जहां स्टार लगे हुए हैं वहां पर शुक्र ग्रह जा रहे हैं, उतने दिन के लिए रह रहे हैं और वहां पे आपको अच्छा रिजल्ट देंगे, और जहां पर रेड अलर्ट के साइन है वहां पर वो आपको बुरे परिणाम दे सकते हैं। तो सबसे पहले अच्छा रिजल्ट शुक्रदेव कब देंगे? 27 फरवरी से लेकर 30 मार्च का जो टाइम है वह शुक्र ग्रह के हिसाब से बहुत अच्छा है। यह प्यार मोहब्बत में आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। एजुकेशन करने वाले बच्चों के लिए भी 27 फरवरी से 30 मार्च का टाइम अच्छा रहेगा, लेकिन इस टाइम बुध बुखार दे रहे हैं, लेकिन शुक्र ग्रह अच्छा रिजल्ट देंगे 27 फरवरी के बाद में। तो आपको इसी वजह से हर ग्रह का देखना जरूरी होता है, जिससे आप खुद कंपेयर कर पाएं कि कब ज़्यादा बुरा टाइम है और कब ज़्यादा अच्छा टाइम है। तो आप इसको बार बार देखें और सारे स्क्रीनशॉट लेके रखें, जिससे आपको समझने में आसानी रहे। उसके बाद में 27 अप्रैल से लेकर 22 मई का टाइम जो है वो बहुत ही सुपर टाइम कहा जाएगा, क्योंकि शुक्र जो है आपके भाग्य से और ये आपके सेवंथ हाउस में जाके उच्च के हो जाएंगे, तो व्यापार में एक नई रफ्तार मिलेगी। अगर आप भाग्य के भरोसे कोई बड़ा खेल खेलना चाहते हैं तो ये 27 अप्रैल से लेके 22 मई के टाइम में आप कुछ रिस्क उठा सकते हैं, कुछ नया डिसीजन ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा टाइम है। उसके बाद में 18 जून से लेकर 12 जुलाई तक का टाइम भी बहुत अच्छा है और उसके बाद में 18 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक का टाइम भी शुक्र ग्रह के हिसाब से बहुत अच्छा है। ये सेकंड हाउस में बने रहेंगे, परिवार के सदस्यों के बीच में एक नई ऊर्जा लेकर आएंगे और संबंध सुधरेंगे। अब यह कब कब आपको बुरे रिजल्ट दे सकते हैं, तो 31 मार्च से लेकर 26 अप्रैल में ये आपके जो है सिक्स्थ हाउस में बने हुए रहेंगे, तो रोग या कचहरी का या कोर्ट का कोई मुकदमा, लोन का कोई इश्यू या शरीर के अंदर कुछ बीमारी है जो शुक्र ग्रह से जुड़ी हुई है, तो अपना विशेष ख्याल रखें। उसके बाद में 13 जुलाई से 6 अगस्त के बीच में यह सामाजिक मंच पे आपको कुछ न कुछ प्रताड़ित कर सकते हैं। उसके बाद में 24 सितंबर से लेकर 17 अक्टूबर तक अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें, क्योंकि यह लगन में जाकर नीच के हो जाएंगे। तो इस तरह से शुक्र का फल आपको साल भर इस तरह से मिल सकता है। अब हम बात करेंगे सूर्य ग्रह की।
तो इस चार्ट के अंदर आपको देख रहा होगा कि सूर्य ग्रह कब कब आपके किस किस हाउस में जा रहे हैं और वह कैसा फल दे रहे हैं। तो सबसे पहले साल की शुरुआत 14 जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक यह मकर राशि में बने हुए रहेंगे और आपके लिए यह टाइम ज़्यादा अच्छा नहीं है। सूर्यदेव यहाँ आपको अच्छा फल नहीं देंगे। तो यह कब आपको अच्छा फल देना शुरू करेंगे? यह आपको अच्छा फल देना शुरू करेंगे 12 फरवरी से लेकर 13 मार्च तक यह आपको अच्छा फल देंगे। नौकरी के अंदर बहुत ही अच्छे रिजल्ट उस समय यह दे सकते हैं। उसके बाद में यह 15 जून से 15 जुलाई के बीच में आपको अच्छा रिजल्ट देखते हैं। सामाजिक मंच पे आप एक नई, आपको नया मतलब बोलते हैं ना, नया नाम मिलना, नया फेम मिलना, 15 जून से 15 जुलाई के बीच में अच्छा रिजल्ट यहाँ आपको जरूर देंगे। फिर 16 जुलाई से लेकर 16 अगस्त तक यह लाभ के नए अवसर पैदा करेंगे और उसके बाद में 16 नवंबर से 15 दिसंबर में भी यह आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। अब यह कब कब आपको बुरा फल दे सकते हैं? तो साल की शुरुआत में यह पंचम हाउस में बने रहेंगे तो संतान समस्या लेकर आ सकते हैं, संतान से मतलब संतान से रिलेटेड आपको कोई दिक्कत दे सकते हैं। उसके बाद में फिर 15 मई से 14 जून के बीच में ये नवम हाउस में चले जाएंगे और वहां पर आपको बुरा फल देंगे। तो भाग्य का बहुत बड़ा डिसीजन अपन को मतलब सूर्य के भरोसे नहीं लेना चाहिए। अगर सूर्य से रिलेटेड अगर उस समय अपन कोई काम करते हैं तो उस समय करने से बचना चाहिए या एस्ट्रोलॉजिकल एडवाइस लेकर करनी चाहिए अगर सूर्य से रिलेटेड कोई काम उस समय कर रहे हैं तो। उसके बाद में 17 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर तक का जो टाइम है वह भी थोड़ा सा क्रिटिकल है। अपनी हेल्थ का विशेष ख्याल रखें क्योंकि ये ट्वेल्थ हाउस के लोड हैं, लॉर्ड हैं, इस वजह से छोटी छोटी बीमारी उस समय आपको दे सकते हैं। और फिर 17 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में यह आपके सेकंड हाउस में जाके नीच के हो जाएंगे। तो इसका मतलब यह है परिवार के सदस्यों के बीच में मनमुटाव बढ़ा सकते हैं, कोई बहुत बड़ा खर्चा लेकर आ सकते हैं, तो इस टाइम विशेष सावधानी रखें। तो इस तरह से सूर्यदेव आपको साल भर फलित कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे मंगल ग्रह की। मंगल ग्रह कन्या राशि के लिए इतना अच्छा नहीं माना जाता। मंगल ग्रह कन्या राशि वालों के लिए कई बार नई चुनौतियां लेकर आता है, उन्हें परेशान ज्यादा करता है। तो कन्या राशि के लोगों को हनुमान जी की शरण में तो जाना ही चाहिए। और दूसरा एक बड़ा उपाय जो उन्हें जिंदगी भर करना चाहिए वह यह है कि उन्हें ब्लड डोनेशन करता रहना चाहिए कन्या राशि के लोगों के लिए। यह आपका इस साल के लिए नहीं है, हमेशा के लिए है कि कन्या राशि के लोगों को ब्लड डोनेशन करते रहना चाहिए और हनुमान जी की शरण में जरूर जाना चाहिए, क्योंकि कन्या राशि के लिए मंगल देव हमेशा परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इस साल मंगल ग्रह आपको कहां फायदा देने वाले हैं और कहां आपके लिए रुकावट खड़ी कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात जो है जहां ये अच्छा रिजल्ट देंगे वह है 7 अप्रैल से लेकर 16 मई। तो इस समय यह लोन के मैटर, कोर्ट कचहरी के मुकदमे और शत्रु से परेशानी सब कुछ हटा सकते हैं। 7 अप्रैल से 16 मई के टाइम में यह आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। और अब यही जो टाइम है जब मंगल ग्रह आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। बाकी जो है मंगल ग्रह वैसे भी कन्या राशि को ज़्यादा अच्छे फल नहीं देते हैं, तो कहाँ कहाँ परेशानी खड़ी कर सकते हैं और किस क्षेत्र में कर सकते हैं? तो 26 फरवरी से लेकर 6 अप्रैल के बीच में संतान समस्या से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम कर सकते हैं। अगर कुछ नया सीखने के लिए, कोई एजुकेशन गेन करने के लिए आप घर से बाहर निकले हुए हैं तो अपने विशेष ख्याल रखें। 26 फेब से लेकर 26 फरवरी से लेकर 6 अप्रैल तक, और उसके बाद में 10 अगस्त से लेकर 15 अक्टूबर और फिर 16 अक्टूबर से लेकर 12 नवंबर और फिर 13 नवंबर से लेकर ईयर एंड तक, यहाँ पर आपको ये भाग्य में कुछ न कुछ अड़चन डाल सकते हैं। तो मंगलदेव वैसे भी कन्या राशि के लोगों को अच्छा फल नहीं देते हैं, तो ये कुछ टाइम है जब वो आपके लिए परेशानी खड़ा सक-, कर सकते हैं। तो आपको एक उपाय, तो दो उपाय मैंने आपको हमेशा बताया कि आपको हनुमान जी की शरण में जाना चाहिए और दूसरा जो है ब्लड डोनेशन देना चाहिए, जिससे आपको मंगलदेव के अच्छे परिणाम मिले। एक चीज मैं आपको बता दूं, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, डिप्रेशन में जाने की जरूरत नहीं है। हर राशि के लिए हर ग्रह अच्छा नहीं हो सकता। हर राशि में कोई ना कोई ऐसा ग्रह होता है जो उस आदमी को परेशान कर सकता है या उस, उस राशि चार्ट के लिए बुरा होता है। तो कन्या राशि के लिए मंगल ग्रह इतना अच्छा नहीं है, तो आपको मंगल के उपाय जीवन पर्यंत करने चाहिए। अब हम आपको साल के वो दिन बता रहे हैं जिस दिन आपको ज़्यादा सावधानी रखनी है। कोई भी नया काम, नया वाहन, नया मकान इस दिन आपको नहीं खरीदना चाहिए, खरीदने से बचना चाहिए। और ये हमने गणना की है आपके चंद्र के आधार पर कि चंद्रमा जब चौथा, आठवां, बारहवां होता है तब बुरे रिजल्ट देके आता है, नई समस्याएं खड़ी करता है, मानसिक व्यथा उत्पन्न कर सकता है। तो यह वह सारे दिन हैं इस साल के जिस दिन आपको सावधानी ज़्यादा रखनी है। हमने मंथ वाइज आपके लिए बता दी है, लिस्ट बना के इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप सेव रख सकते हैं और जान सकते हैं कि किस महीने में कौन से दिन आपके लिए विशेष रुकावट उत्पन्न कर सकते हैं और आपको उन दिनों में कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। अब हम जानते हैं कि कन्या राशि के लिए लकी डे कौन सा रहेगा। तो बुधवार और शुक्रवार इनके लिए बहुत ही अच्छा है। लकी कलर कौन सा है तो ग्रीन कलर और व्हाइट कलर इनके लिए अच्छा है। लकी नंबर कौन सा है तो 5 नंबर जो है वह आपके लिए लकी रहेगा। अब हम जानते हैं कि इस साल आपको कौन से उपाय करने चाहिए। तो सबसे पहला उपाय जो कन्या राशि के लोगों को हमेशा करना चाहिए वह यह है कि आपको ब्लड डोनेशन करता रहना चाहिए और हनुमान जी की शरण में जरूर जाना चाहिए, सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए। अब इस साल का विशेष उपाय बताता हूं, क्योंकि आपके केतुदेव सेकंड हाउस में जा रहे हैं और राहु की ट्वेल्थ हाउस पे दृष्टि बनी हुई रहेगी, तो अंधे लोगों को, जो ब्लाइंड लोग होते हैं, उनकी आपको इस साल विशेष सेवा करनी चाहिए। कोई ऐसा आश्रम हो जहां अंधे लोगों को रखा जाता हो तो आप वहां पर जाएं, अपना समय उनके साथ व्यतीत करें और उनके लिए जो भी अच्छा आप कर सकें आपको जरूर करना चाहिए, जिससे आपको इस साल बहुत अच्छे परिणाम मिले। केवल यह 3 उपाय आप कीजिए जो मैंने आपको इस वर्ष बताए हैं और आप देखेंगे कि आपको सेटिस्फेक्शन भी अच्छा मिलेगा और आपकी सफलता की रफ्तार भी बहुत अच्छी हो जाएगी। उम्मीद करता हूं आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। अब आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल को जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन का बटन ऑन करके रखें, जिससे आपको सही समय पर सारे वीडियो मिलते रहें। इसी उम्मीद के साथ में कि आप ऐसा जरूर करेंगे। जय श्री कृष्ण।